बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम students, welcome to science class. This lecture is for grade six. Students, पहले हम लोगों ने कुछ मेजर टॉपिक्स पढ़ लिए थे, ठीक है, और उसके अलावा अब जो आगे आपके आ रहे हैं तीन मज़ीद टॉपिक्स हैं जो कि आपके तीन लॉन्ग क्वेश्चंस हैं आगे। सबसे पहले हम देखते हैं define and explain the law of conservation of energy, right. ये है कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी। सबसे पहले हम देखेंगे इसमें एक लॉ है और वो लॉ क्या है। Energy can not be made nor it can be destroyed, but energy can be change from one form to another. This fact is known as the law of conservation of energy. यानी एनर्जी, एनर्जी कभी भी आपकी ना तो ख़त्म हो सकती है और ना ही आप उसको बना सकते हो, बल्कि एक फॉर्म से दूसरी फॉर्म में चेंज हो जाती है। इसको हम कहते हैं law of conservation of energy. यानी ये जो फैक्ट है इसको हम कहते हैं law of conservation of energy, right. उसके बाद क्या है, consider a pendulum a hanging ball. देखिए ये जो पिंक कलर की है, ये एक आपने बॉल हैंग कर दी, स्विंगिंग बैक एंड फोर्थ, आगे पीछे मूव कर रही है। When the ball stops for a moment at the highest point in its swing, it has no kinetic energy. क्या कह रहे हैं, when the ball stops for a moment at the highest point, जब हाईएस्ट पॉइंट पे जाएगी तब क्या होगा, तब वो, जब वो हाईएस्ट पॉइंट पे जाके रुकेगी तो तब उस लम्हे में सारी की सारी जो है वो आपकी पोटेंशियल एनर्जी होगी, ठीक है। उस टाइम पे आपकी काइनेटिक एनर्जी नहीं होगी। The energy is all potential. When it comes down at the lowest point on its swing, जब वो लोएस्ट पॉइंट पे आएगी, बिल्कुल लोएस्ट पॉइंट पे, तब क्या होगा, its speed is greatest. Here the pendulum has no potential energy, the energy is all kinetic. क्यों काइनेटिक एनर्जी होगी? क्योंकि काइनेटिक एनर्जी किस पे डिपेंड करती है, स्पीड पे और मैस पे। तो स्पीड तेज़ हो गई तो इस वजह से उसकी वो काइनेटिक एनर्जी बन गई। नेक्स्ट कह रहा है द पेंडुलम कीप स्विंगिंग, यानी वो आगे पीछे ऐसे ही जाता रहेगा, changing the form of energy but the total amount of energy remains constant, यानी वो एक फॉर्म से दूसरी फॉर्म में चेंज होता रहेगा। Basically conservation of energy rule क्या है कि एनर्जी ना तो बनती है और ना ही ख़त्म हो सकती है, बल्कि ये एक फॉर्म से दूसरी फॉर्म में चली जाती है और इसको कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी कहा जाता है। नेक्स्ट है when after a long time the pendulum stops its swinging what happens to its energy. क्या होगा जब आपका पेंडुलम स्टॉप हो जाएगा तो फिर इसकी एनर्जी का क्या होगा, फिर इसकी एनर्जी ख़त्म नहीं होगी बल्कि कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी के लॉ के मुताबिक अपनी शक्ल चेंज कर लेगी। जैसा कि हर स्विंग करने पे, झूलने के दौरान इसकी एनर्जी की एक शक्ल तब्दील हो रही थी, इसी तरह से होती रहेगी।
Is this energy lost? No, according to the law of conservation of energy, the energy cannot be made or destroyed. यानी ना तो बन सकती है और ना ही डिस्ट्रॉय हो सकती है। It simply changes its form और वो अपनी फॉर्म को चेंज कर लेती है। In case of pendulum, in each swing, very small amount of its energy changes to heat energy which increase the temperature of the string and the ball. Heat dissipate in the atmosphere. क्या कह रहे हैं कि एनर्जी के मुताबिक अपनी शक्ल चेंज कर लेती है, जैसा कि हर झूलने के दौरान इसकी एनर्जी की एक निहायत बहुत छोटी सी अमाउंट जो है हीट की एनर्जी में तब्दील होती रहती है, जिससे पेंडुलम की जो आपकी स्ट्रिंग है और जो आपकी बॉल है, इन दोनों का टेम्परेचर जो है वो बढ़ जाता है। तो जो आपकी बॉल है और स्ट्रिंग है, ये इससे फिर ये हरारत की तवानाई फ़ज़ा में तहलील हो जाती है, राइट। ये आपका था energy conservation of law of conservation of energy. Next आपका है describe at least three renewable sources of energy, right. इसमें थ्री रिन्यूएबल सोर्सेज पढ़ेंगे आप। स्टूडेंट्स, बुक से थोड़े से चेंज लिखे हैं मैंने, वहाँ पे मींस हैं इसी के तरह के, लेकिन एक दो पॉइंट्स उसमें चेंज होंगे आपके प्लानर में, वो इसलिए कि उसमें मैंने थोड़ा सिंपल करके लिख दिया था, राइट। सबसे पहले हम पढ़ेंगे wind energy. Wind energy, wind has kinetic energy in it. A windmill is the uh, machine which has blades. These blades move by the energy of wind. मैं अब सिर्फ ये बता रही हूँ कि इसमें क्या है। इसको कहते हैं हवा की एनर्जी। हवा की एनर्जी में काइनेटिक एनर्जी होती है, ठीक है। हम हवा की एनर्जी से बिजली पैदा कर सकते हैं। ये एक रिन्यूएबल एनर्जी है और जो कि हमें फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है। नेक्स्ट आप देख लें सोलर एनर्जी मीन्स शमसी तवानाई। सूरज से आने वाली एनर्जी को सोलर एनर्जी या फिर शमसी तवानाई कहा जाता है। शमसी तवानाई में शमसी तवानाई ज़मीन को मुफ्त हासिल है। सोलर सेल की मदद से शमसी तवानाई को बिजली में तब्दील किया जा सकता है। ये भी एनर्जी की एक रिन्यूएबल ज़रिया है, ठीक है। नेक्स्ट आपका आ जाता है, नेक्स्ट इसमें था hydro electric energy. Hydro electric energy क्या होती है? यानी बहते हुए पानी की काइनेटिक एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में तब्दील किया जाता है। ये एनर्जी हाइड्रो इलेक्ट्रिक एनर्जी कहलाती है। हम दरियाओं पर बंद बांध कर इस एनर्जी को पैदा कर सकते हैं, ठीक है। ये एनर्जी भी एक रिन्यूएबल सोर्स ऑफ एनर्जी है, राइट। यानी ये तीन वो तरीके हैं जिनसे आप एनर्जी हासिल कर सकते हैं। ठीक हो गया स्टूडेंट्स।
स्टूडेंट्स, नेक्स्ट जो आपका नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन जो है वो है energy transfer in an environment. Energy कैसे ट्रांसफ़र होती है एनवायरनमेंट में? Green plants use sunlight to grow and make food. This solar energy is stored in the form of chemical energy of food. Animals and human beings eat the food prepared by the plants. Definitely आपके प्लांट्स जो सनलाइट से फूड बना रहे हैं वो एनिमल्स और ह्यूमंस जो है वो कंज्यूम कर रहे हैं। The chemical energy of food transferred to their bodies. The bodies of animal and human being change the chemical energy of food to the kinds of energy they need. यानी जिस जिसमें हमें चाहिए उस उस फॉर्म में वो एनर्जी आगे से कन्वर्ट हो रही है। Heat energy and kinetic energy then uh, dissipate in atmosphere. Similarly, solar energy causes wind energy, sea tides energy and many other forms of energy. All these energies changes their form and at the end dissipate in atmosphere. क्या कह रहा है कि पौधे सोलर एनर्जी को इस्तेमाल करके अपनी खुराक बनाते हैं, राइट। फिर सोलर एनर्जी इन पौधों की खुराक में केमिकल एनर्जी की शक्ल में सेव होती है, जो कि पौधों की खुराक की ये केमिकल एनर्जी उस वक्त जानवरों और इंसानों के जिस्म में दाखिल हो जाती है। जब वे पौधे को खुराक के तौर पर इस्तेमाल करते हैं, इंसानों और जानवरों के जिस्म इस एनर्जी को अपनी ज़रूरत के मुताबिक दूसरी किस्म की एनर्जी में चेंज कर लेते हैं। बाद में यही एनर्जी इंसानों और जानवरों के जिस्म से काइनेटिक एनर्जी या हीट एनर्जी की शक्ल में खारिज होकर फ़िज़ा में तहलील हो जाती है। इसी तरह सोलर एनर्जी हवा की एनर्जी, समुद्री लहरों की एनर्जी और दूसरी बहुत सी किस्म की एनर्जी को पैदा करती है। ये तमाम एनर्जी आखिर में फ़िज़ा में तहलील हो जाती है, राइट। स्टूडेंट्स, आप लोग का चैप्टर कवर हो गया है, इसको समझिएगा, जो ना समझ आए वो मुझसे पूछ लीजिएगा। अल्लाह हाफिज़, अपना ख्याल रखिएगा।